रात्रिक लाश चल रहा था 21 नवंबर 1967 दूसरे पीच की मद्धी में बात चल रहे थी जो हद्ध के सन्यास ही है उनका सन्यास उनका सन्यास पुरान ही दुनिया का सन्यास है और तुम बच्चे अभी पुरानी दुनिया को छोड़ जैसे बीच में नई दुनिया और पुरानी दुनिया के बीच संगम में बैठे हो तुम्हारा ग्यान है नहीं तो सभी यही कहेंगे कि कल यूग है तो वो कल यूग में है तुम बीच संगम में हो तो वो संगम यूग भी होता है और वो होता ही है ब्रामुनों का संग्या ना देखो ब्रह्मा की आउलाद ब्रामुनों का हुआ ना और उनों ब्रामुनों में ये है चोटी ब्रामुन की और ये शुद्र ये फिर देवता ऐसे कहती है और ये जो चोटी है वो छोटा यूग है ब्रामुनों का मस्तक और सारा सिर है देवता समान भुजाएं हैं छत्री समान पेट और जंग हैं वो भी वैसे समान बाकी जो टांग है वो हो गई नीचे की छुद्र तो वो तो लंबे चोड़े हैं सब और चोटी तो छोटा है क्योंकि ये तो बहुत थोड़े टाइम की होती है चालेश साल, साट साल, सो साल, ज्यादा से ज्यादा तो भी यहद का बहा पाते हैं बस वहां से शुरू होते हैं वहां माने कहां? कल यूग से और जब लड़ाई लगती है विनास होते हैं सब कोई चालेश पचास बर्सका रखेंगे संगम को सुर्वनसी देवताओं के हिसाब से हैं देवताओं भी तो चार वस्थाओं से पसार होती हैं दुनिया में हर चीज चार वस्थाओं से पसार होती है तो उसे कम से कम चालेश ज्यादा से ज्यादा पचास बर्सके तो संगम युग की शुरूआत के हैं 36-37 उसे में 40 वर्स जोड़े तो 76 आता है तो ब्रह्मा से कनेक्शन है शिवजिस्तन में प्रवेश करते हैं तो नाम रखते हैं ब्रह्मा पहले अब्बल नम्बर में प्रवेश करेंगे तो बड़ा हुआ ना कहेंगे परम ब्रह्मा बान प्रस्था बस्था में प्रवेश करते हैं तो 60 वर्स में बान प्रस्था बस्था 40 वर्स और तो 76 आता है फिर बारी आती है चित्रमुकी ब्रह्मा की उनको दस साल और जोड़ दो तो 50 साल तो कहेंगे 1987 तो यह पचास वर्स हुए ना रखेंगे पचास है एक बरस का छोटा योग उसे तो सो बरस भी नहीं कहेंगे बस पचास वर्स सो साल की सदी तो नहीं हुई सदी होती है सो साल की तो वो तो सो बरस है और यह पचास वर्स तो यह पचास वर्स गुजरने में कोई देरी थोड़े ही लगती है कि आत जन में लिया कल पांच वर्स का हुआ अभी तो पचास वर्स का है तो यह शरीर छोड़ा पचास वर्स में कौन सा शरीर छोड़ा यह थुल शरीर छोड़ा यह सुख्यम शरीर छोड़ा सुख्यम शरीर छोड़ा चाव मुखी ब्रह्माने और यह एक जनम का ही युग होते हैं और यह है खुशी का युग है क्योंकि असो को सांती से चैन की बंशी बजाई ना क्रिष्ण को सोला कला संपुण कहते हैं ना तो चैन की बंशी बजाई चैन माने खुशी तो बिल्कुल यह पचास वर्सका खुशी का युग हुँ अब खुशी उनको किसा बात में है बस बुद्धी में बैठा है बाबा पढ़ाते हैं अरे भगवान पढ़ाते हैं तो भगवान की बात बुद्धी में रहने से इस्टूडेंट्स को यह कितनी खुशी होगी बताओ भला परम तु नहीं है खुशी इस्टूडेंट्स को क्योंकि हैने स्टूडेंट्स के भीचे में माया है ना तो वो बहुत तूफान में ले आती है किसे लिए इतनी खुशी नहीं है कौन सी माया चोटे रूप बीज रूप बाली माया या बड़े रूप बाली माया इस्टी एक जाड़ है ना तो बीज उसके सब बहुत चोटा होता है और उसकी जड़े जो आधार मुर्त जड़े है वो तो बड़ी होती है तो माया भी बीज रूप से बड़ा रूप दान कर लेती है तो इतनी खुशी नहीं रहती है नहीं तो बिवेक से काम लियो तो ग्यान बुद्धी में रहे कि भगवान पढ़ाते हैं अब ज्यान की बातों में साक्षात कार की तो बात ही नहीं ऐसे तो देखो वो मनुश्यों ने लिखी गीता है उसमें भी है भगवान वाच कौन पढ़ाते हैं भगवान पढ़ाते हैं परंतो वो तो कृष्ण का चित्र सामने ले लेते हैं कलाबद्ध क्रिष्ण कलाओं में बांधा हुआ जिसके यादगार मंदिर बच्चा बुद्धी के क्रिष्ण दिखाया हुआ है छोटा बच्चा तो उसका चित्र सामने ले आते हैं छोटा बच्चा क्या चरित्र करेगा तो बच्चा बुद्धी के ही चरित्र करेगा ना अब यह उनों को तो भगवान नहीं कहा जा सकता है उसो को क्यों नहीं कहा है उनों को क्यों कह दिया चाहे वो सत्युगी क्रिष्णा हो और चाहे वो संगम युगी क्रिष्णा हो पहले तो बच्चा ही होगा ना फिर बाद में बड़ा होगा तो ना रहने बले तो बच्चा बुद्धियों को भगवान थोड़े ही कहा जा सकता है और बच्चा तो सत्युगी क्रिष्णा है वो तो जनम शरीर भी छोड़ेगा कि नहीं है? इसका जनम होता है तो शरीर भी छूटता है ओ गीता में भी लिखा है द्रवम जन्म मरतस्यचर जो मरता है उसका जनम भी होता है जनम होता है तो मरता भी है तो जो जनम मरण के चक्कर में आता है वो तो बगवान नहीं हो सकता क्योंकि बगवान का तो जनम है म्रत्यू कहां होती है ऐसा कौँ सा देवता है शास्त्रों में भी माना गया है को उसका प्रतक्षतारूपी संसार में जनम तो है लेकिन म्रत्यू नहीं है कोई है या नहीं है कहते है महादेव देवताओं में बड़े ते बड़ा देवता या मेडियम या छोटा बड़े ते बड़ा देवता तो भगवान तो मनिश्य को देवता बनाता है ना तो छोटा मोटा देवता बनाएगा क्या बगवान है उंक्श ते उंक्शा बगवंत कह मिस्युटता है तो कैसे देवताइब एग़े उनक्श स heating देवता तहरा 挺 महज देवतícios महारा के कहते हैं महादेव donc, जिए बगवान ऑंवेंगे क्या बणाया है अरे सावकार होगा तो अपने बच्चे को क्या बनावेगा सावकार बनावेगा जमीनदार होगा तो अपने बच्चे को जमीनदार बनावेगा मल्टी मिलियनायर होगा तो बच्चे को मल्टी मिलियनायर बनावेगा और ये भगवान है तो क्या बनावेगा देवता बनाविए अरे नहीं हो तो भगवान भगवती बनाता है आप समान बनाता है अगर मेल है तो भगवान और भी मेल है तो भगवती तो भगवान तो एक होता है कि दो होते हैं भगवान तो एक होता है तो जो भगवान है वो मेल रूप में होता है या कभी फीमेल भी होता है भगवान तो मेल होता है तो एक मेल भगवान वो तो जनम मरण में नहीं आता है तो उसको महादेव कहा जाता है क्योंकि मेल है अगर फीमेल हो तो क्या कहा जाए महादेवी नहीं तो वो भगवान पढ़ाते हैं पढ़ाते हैं पढ़ाता है नहीं मना डबल क्यों कर दिया बहुबचन क्यों कर दिया क्योंकि पढ़ाने वाली दो आतमे हैं एक है वो सुप्रीम सोल जो कभी भी जनम मरन के चक्र में नहीं आता है और दूसरा वो जो आकर के सुप्रीम सोल आप समान जिसे बनाता है तो कुछ तो फर्क होगा ना तो क्या बनाता है उंचे ते उंचा पार्ट धारी हीरो पार्ट धारी सस्थिरू पीरंग मन्चका बनाता है परन्तु फिर भी अंतर तो होगा ना तो एक आखरी जनम में आकर के मनुष्य बनेगा या नहीं बनेगा मनुष्य तो बनता है तो बताया तो दोनों ये आत्में जो सुप्रीम सोले और सुप्रीम सोला करके आप समान बनाते हैं जिसे बड़े बच्चे को तो दोनों मिल करके पढ़ाते हैं और वो जिसे में सुप्रीम सोल प्रवेश करते हैं वो फिर उठते, बैठते, चलते क्योंकि इस्टुडेंट तो है ना कि पहले साही टीचर है पहले इस्टुडेंट है फिर बाद में बले उठी पढ़ाई पढ़के क्या बने टीचर भी बने तो कोई तो बड़ा इम्तान पढ़ते हैं स्टुडेंट बो भी उठते, बैठते, चलते उनको याद दो रहती है ना कि मैं क्या पढ़ाई पढ़ रहा हूँ उठी पढ़ाई पढ़ रहा हूँ तो बुद्धी में तो आता है ने ये उउच पढ़ाई कौन पढ़ाता है अब यहाँ तो तुम बच्चे जान गए हो जो पढ़ाने वाला है वो सुप्रीम टीचर है कोई सामानी टीचर तो नहीं है तो याद रहती है कि सुप्रीम टीचर है क्या पढ़ाई पढ़ाई रही है और स्टुडेंट को याद रहती है कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ स्टुडेंट को टीचर भी याद रहता है सुप्रीम टीचर की कौन पढ़ाई रही है सुप्रीम टीचर पढ़ाई रही है तो ऐसी उंचे ते उंची पढ़ाई पढ़ूंगा तो क्या पद पाऊंगा? बुद्धी में तो रहता है ना? तो उनको याद ही रहता है. कब तक याद रहता है? जब तक पूरा इम्तान हो जाए तब तक बुद्धी में याद रहता है कि हमको ये उंच ते उंच पद पाना है. क्या है उंची ते उंची पद बगवान मनुस्य को पढ़ाई पढ़ाने आते मनुस्य को नर कहा जाता है नर को आ करके क्या बनाते हैं नारायन बनाते है अलोन को नारायन कहो या विश्णु को नारायन को नामी है नर आयन आयन मने घर कहा घर है ज्यान जल में घर है तो विश्णु को भी तालाब में दिखाते हैं ना छीर सागर में दिखाते हैं ना तो उनोने देको ने पाल में तालाब बनाई दिया अब एतना बड़ा छीर सागर तो नहीं बनाई सकते, तो चाला तालाब में दिखा जाए, तो बुद्धी में याद रहता है, जब तक इंतान न हो जाए, तब तक याद रहता है, कि मुझे ये नरसे नारेन अर्थात विश्नु बनना है, विश्नु कहो प्रविट्टी मार का यार्धनारी स्वर कहो, बात तो एक ही हो गई ना, तो इंतान जब हो जाता है, तो पीछे भी याद तो रहता है, परंतु फिर क्या होता है, इंतान हुआ और पद पाया, तो फिर पीछे याद नहीं रहेगी टीचर की, फिर पदा का नशा आ जाता है न तो याद नहीं आएगा सुपरेम टीचर क्यों के फिर तो वो सुपरेम टीचर जो है सुपरेम बाप है बेहदका निराकारी बाब सदा आशिव, सदा निराकारी, निर्विकारी, निरहेंकारी रहता है, कि कुछ कटवती हो जाती है, नहीं, तो बहुत तो फिर नहीं दुनिया में चले जाते हैं, तो याद कैसे आएगा, हौ, जिनको आप समान बनाया, वो नहीं दुनिया में चले गए, और जो सुप्रीम सोल बाब है, वो तो नहीं दुनिया में आते ही नहीं हैं, तो जब सुप्रीम सोल नहीं दुनिया में आते ही नहीं है, तो बहाँ याद टीचर आएगा, है? याद ही नहीं आएगा, तो ये है तुम बच्चों का सभी का भी अंतिम जनम, तो अंतिम जनम होने के कारण, साभ बच्चों की बान प्रस्थावस्था, आखिरी जनम है, तो आखिर में बान ही से परे जाने की ये बस्था, तुम बच्चों की बने, बने बोलने की दरकार, है यह नहीं, क्यों? अरे कुछ बोलेंगी नहीं, तो कोई दूसरा समझेगा कैसे है, समझेगा, नहीं समझेगा, अच्छे, अरे मन बुद्धी की पावर से, बाइब्रेशन से भी समझा जाता है, कि नहीं, मन बुद्धी के संकल्प है, जब तीखे होंगे, तीख्ण संकल्प होंगे, तो वो दिल से दिल को राहत होगी या नहीं होगी, होगी, तो ये बच्चों का अंतिम जयनम है, बान प्रस्थवस्था में, हैं? अंतिम जयनम होने के गाण, सब की बान प्रस्थवस्था तुम बच्चों की बनती है, सब की मने कितनों की? 10 लाक की? कितनों की? सब की वान प्रस्था बनती है? सब की वान प्रस्था बस्था? 4.5 लाक की उन में भी मेल हैं शरीर से और आदे फी मेल हैं तो सब की वान प्रस्था हाँ ज़्यादा बातों नहीं कौन होते हैं दोनों में हाँ माता हैं बहुत बोलो बोलो करती है वो बोलो बोलो करती हैं दो तरह की माता हैं न? क्या? प्रकृति जो है न वो माता का रूप है न तो प्रकृति के दो रूप है एक तो देह का रूप पांच तत्तों का जड़त्त में रूप और एक बो रूप है जो पांच तत्तों के जड़त्त में रूप को चलाने वाला है मुख का वो मुख में आत्मा है ना चलाने वाली चैतन्य तो उसे का जाता है परा प्रकृति परे ते परे रहने वाली प्रकृति कैसी प्रकृति जिस प्रकृति रूपी आत्मा में 84 जन्म का पार्ट बरा हुआ है तो छोटे बच्चों को भी ये सिक्षा देनी चाहिए क्या कि जो बेसिक नालिज लेने वाले बच्चे हैं उनको सिक्षा नहीं देंगे कि बाई बाण प्रस्था बस्था प्राप्त करना है जब तक बाणे से परे इसी दुनिया में नहीं जाएंगे तो फिर संती धाम क्या जा सकेंगे शांत हो करके जा सकेंगे नहीं जाएंगे तो छोटे बच्चे हैं बेसिक नालिज वाले ज्यादा संख्या किसकी होती है बेसिक नालिज में रहने वालों की संख्या ज्यादा होती है या उंची पढ़ा ही पढ़ने वालों की संख्या ज्यादा होती है ज्याद को भी ये शिक्षा देनी चाहिए कि भई वान प्रस्थवस्था में जाना है तो क्या करना है मन बुद्धी के वाइब्रेशन को तीखा बनाना मन बुद्धी का काम लेंगे तो मन बुद्धी तीखी बनेगी और बाचा से बोलते रहेंगे कर्मिंद्वियों से कर्म करते रहेंगे तो मनसातिक ही बनेगी नहीं बनेगी तो ये एक दिन आएगा जरूर जो ये बच्चे भी जो डेर के डेर बैसिक नालिजी के स्कूल बगर है न उने के टीचरों को भी ये डाइरेक्शन मिलेंगे ज्यादा पढ़ाई पढ़े वाले होते हैं ये थोड़ी उनकी पढ़ाई कम होती है थोड़ी पढ़ाई होती है तो उनको भी डाइरेक्शन मिलेंगे जब डाइरेक्शन मिलेंगे तब इन सब को अपने बाप का परिचे दियो बच्चों को, छोटे-छोटे, बेसिक नालेजिकी बच्चों को, है न, हाँ, हाँ, 21 नवंबर 1968 की रात्री क्लास का 30 पर, तो फिर, बाप का परिशे मिलेगा, बेहद के सुप्रीम सुल बाप का, कैसा परिशे, कि वो सिर्फ निराकार नहीं है, वो निराकार होते हुए भी, कि बेसिक नालेजवाले, तो क्या समझते हैं, बाप क्या है, सुप्रीम सुल, बिंदी है, और वो सदाकाल, बिंदी ही रहता है, अरे, बिंदी है, तो तुम्हें गीता ग्यान कैसे देगा, ग्यान देने के लिए बिंदी फुदुदुदुदु देने के लिए, शकास देने के लिए आखें चाहिए ना, फिर बच्चों की बात हैं सुनने के लिए प्रस्णोत्तर भी चाहिए ना, तो कोई बात समझ में नहीं आती है, तो बच्चों को पूछना पड़ता है टीचर से, तो प्रस्णोत्तर करने के लिए कान भी तो चाहिए ना, नहीं तो बाप सुनेगा कैसे बच्चों की बात है, सुनेगा, तो फिर ऐसे बाप का परिशे दियो, जो बाप सुप्रीम सोल निराकारी है, वो साकारी मनुष्यतन में मूर्थी में प्रवेश करें, वो तो अमूर्थ है ना, अमूर्थ माने उसकी तो मूर्थी है ही नह उसको अपना शरीर है ही नहीं, तो वो मूर्तिमान शंकर में प्रवेश करता है, तो यादगार जो मंदिर है, पुराने-पुराने, इसे स्वामनात मंदिर था ना, तो उसमें मूर्ति भी दिखाते हैं, तो शंकर की मूर्ति भी दिखाते हैं, और फिर वो शंकर की निराकारी स्टेज वाली लिंगमूर्थी भी दिखाते हैं, दिखाते हैं ना, और बाप कहते हैं न तो मेरी लिंगमूर्थी की यादगार है, और नएस दुनिया में मेरी मूर्थ रूप की यादगार है, क्या, मैं, मैं कोई पुर्शार्थ करता हूँ, क्या, निराकारी बनने का नहीं तो जो निराकारी बनने का पुर्शार्थ करते हैं और मुझे याद करते हैं तो याद की सारी महमा है क्या याद कहो है उसको उर्जा कहो याद की उर्जा अब जो जितनी याद करेगा किसको साकार निराकार के मेल को जितना याद करेगा उतना वो पावर आत्मा में बरेगा तो ये बाप का परिचे दियो साकारी सो निराकारी बाप का तो फिर उसकी मेहमा होगी बाप की मेहमा निराकार की होगी कि जब साकार शरीर दान करे तो गुणा अब गुणा की मेहमा होती है तो उने की मेहमा तब करें जब पहचाने कि वो निराकार जी होती बिंदू जिसे बिंदू को आती सूक्ष्मते सूक्ष्मते कितना भी छोटा बनाते जाओ बनाते जाओ बनाते जाओ लंबाई चोड़ाई होती है क्या, आकार प्रकार उसका बहुत बड़ा हो सकता है क्या, नहीं, तो आज कल तो ये भारत माता की फलाने की क्या क्या इस्तुती करते रहते हैं, भारत माता की जय हो, बोलते हैं ना, भारत माता की जय हो, कभी बोलते हैं भारत पिता की जय हो, नहीं बोलते तो किसकी उस्तिती करते हैं किसकी प्रार्थना करते हैं माताओं की पीछे लगे रहते हैं देवियों की पूजा करते हैं तो प्रार्थना करते हैं कुछ न कुछ बाप कहते हैं नहीं ऐसा भी समय आएगा जो फिर सभी को ऐसे ही कहेंगी कैसे? क्योंकि करेक्टर सुधारना है ना क्या? हाँ को दोसारे करेक्टर बच्चों को यह जब मिलेगा करेक्टर सुधारने की बात सुधारने वाला तो उनका करेक्टर सुधारेगा कैसे सुधारेगा? शिव जोति बिंदु की याद में रहने से सुधारेगा निराकार की याद में रहने से करेक्टर सुधारेगा लुक्रेखर, इब्राहीम, बुद्ध, लुक्रेष्ट और उनके फालूवर्च का गारेक्टर सुधारता है किया को जू दरता है के हिंसक बने रहते हैं राक्षास, जानवर करने रहते हैं खून खार, खून कार, दूसरों को दुख देने वाले, की देवता बनते हैं देवताओं की तो कॉरेक्टर बड़े अच्छे होते हैं, बहुत मीठे तो देखो बच्चों को यह सुप्रीम सोल बाप जब साकारी बने और मिले लिडाकार सो साकारी बने और साकारी बन करके मिले तब उनका सारेक्टर सो धरेगा याद में रहते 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 यह हो सकता है तो ऐसे छोटे छोटे बच्चे बेसिक नालिज रहने वाले जिनकी बुद्धी में यही इतना ग्यान है कि मैं आतम मेरा बाप जोती बिंदू आतम लेकिन कौन है अरे बाप कोई सरव्यापी होता है क्या बाप तो सरव्यापी नहीं होता बाप होता तो एक ही होगा न अरे कोई बच्चा ऐसे कहेगा नहीं यह भी मेरा बाप बो भी मेरा बाप बो भी मेरा बाप एक बाप बताएगा या अनेक बाप बताएगा एक बाप बताएगा तो वो सुप्रीम सोल बाप Heavenly God Father स्थापन करने वाला है ना तो वो आकर के जब तक साकार मनुष्यतन में प्रभेशन करे जो अर्जुन रथ दिखाते हैं गीता में मोनो ने इस्थूर रथ समझ लिया है कैसा रथ लकड का तो पहले लकड बुद्धी होगा या नहीं होगा अब पहले तो लकड बुद्धी होता है फिर बाद में आकर के उसको लकड को कहो पत्थर को कहो पत्थर को आकर ये पारस बुद्धी बनाते हैं Supreme Soli ही तो बनाते हैं, शिक्षा दे करके. कौन सी सिख्षा? राज योग की शिक्षा दे करके बनाते हैं. तो जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, बेसिक नालेजवाले, वो भी बहुत अच्छे रहते हैं. फिर तो वो भी बड़ी सर्विस करते हैं. Om Shanti.